हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कॉमिक फ़ैन पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Narak Nashak Nagraj की comics नरक आहुति का तीसरा भाग। दशाश्वमेध घाट, बनारस, नाव। रुक जाओ Nagraj, ऐसा गजब मत करो। तुम्हें हमारी कसम Nagraj भैया, अपनी जान न लेना। तुम्हें इन बच्चों की कसम Nagraj, अपनी जान जरूर लेना, वरना इनकी जिंदगियां इनके शरीर से कोढ़ बनकर फूट निकलेंगी। समय मत बर्बाद कर, फटाफट मुझे वह दृश्य दिखा जिसे देखने के लिए मेरी आंखें तरस रही है। खचाक धड़, हा हा हा। अपनी आंखों और अपनी किस्मत पर यकीन नहीं हो रहा मुझे। मैंने Nagraj को मार दिया। इस सदी का महानतम खलनायक है नागाल। मैंने तुझे वह दिखा दिया जिसके लिए तेरी आंखें तरस रही थी। अब मेरी लात तरस रही है। तड़ाक। अब इसकी खुजली मिटाना तेरा फर्ज बनता है। Nagraj तू जिंदा है, पर मैंने तो तुझे अपनी आंखों के सामने अपना सर काटते हुए देखा था। तेरा सर अभी भी मेरे हाथ में है। जो तूने देखा वह नगीना का जाल था। मेरे तंत्र मुंड ने तुझे वही दिखाया जो तू देखना चाहता था। धोखा, यह धोखा तुझे बहुत भारी पड़ेगा Nagraj. मेरे गलगोले तुझे मेरे गलगोले गला डालेंगे उन बच्चों को। शायद तू इन बच्चों की बात कर रहा है। यह क्या, बच्चे तेरे पास सही सलामत है? जब तू मेरे तंत्र जाल में फंसा हुआ Nagraj की मौत का दृश्य देख रहा था, तब Nagraj के आदेश पर उसके नागसैनिक मोटर बोट से बच्चों को सुरक्षित यहाँ ले आए। अब बता, तुझे मेरे यहाँ आने की जानकारी किसने दी? किसने भेजा है तुझे? बता, वरना तेरा वह हश्र करूँगा कि सचमुच तमाम उम्र यहाँ सीढ़ियों पर लूला लंगड़ा बनकर भीख मांगेगा। हुर्रे Nagraj भैया, छोड़ना मत इस शैतान को। भड़ाक खच। खुद के लिए एक दर्दनाक मौत चुन ली है तूने। तेरे जिंदा बचने के बाद जो मौत पापाध्यक्ष मुझे देता, उससे कहीं आसान है यह मौत। अक, यह पापाध्यक्ष कौन है? अपने पुराने शत्रुओं से मैं किसी भी पापाध्यक्ष को नहीं जानता। Don't worry भैया, वह जो कोई भी है, आप उसकी भी बैंड बजा दोगे। देखो नगीना, दुनिया की सबसे बड़ी धरोहर यही है, इन प्यारे भोले और मासूम बच्चों की निश्चल मुस्कान। इनके लिए Nagraj कुछ भी कर सकता है। मैं तुम्हें जितना जानती जा रही हूँ, उतना ही आश्चर्य के सागर में डूबती जा रही हूँ Nagraj. दुश्मनों पर काल के समान टूट पड़ने वाले महान योद्धा को यूं चंचल बालक के समान खिलखिलाते देखना वाकई अद्भुत है। तुम्हारे बिना यह संभव नहीं होता नगीना। अगर तुम अपने तंत्र जाल से नागाल को भ्रमित नहीं करती तो मेरा इन बच्चों को मेरा और इन बच्चों का बचना मुश्किल था। अब तुम मुझे शर्मिंदा कर रहे हो Nagraj. मैं नहीं होती तो तुम बचने का कोई और तरीका निकाल लेते। फिलहाल अब हमें अपने गंतव्य बाबा विश्वनाथ की ओर बढ़ना चाहिए।
Unknown location now. पापाध्यक्ष ने मुझे बेहद विकट स्थिति में डाल दिया है। हर आयाम में अनंत समय धाराएं होती है और हर समय धारा में अनंत आयाम होते हैं। किसी पूर्व निर्धारित समय धारा या आयाम में प्रवेश करना अलग बात है, किंतु ब्रह्मांड की असीमित समय धाराओं और आयामों में इच्छित समय धारा या आयाम ढूंढना लगभग असंभव है। पर मुझे इस असंभव को संभव कर दिखाना होगा। समय धाराएं खुल रही है। कोई आम व्यक्ति होता तो अपने संपूर्ण जीवन काल में एक ही आयाम की आधी समय धाराएं भी आधी समय धाराएं भी नहीं खंगाल पाता। यह कार्य तो सिर्फ तुतेन तू ही कर सकता है, <clears throat> जो एक समय धारा में अपनी जीवन अवधि पूर्ण होने से पहले ही उसे छोड़ देता है। और इस तरह तुतेंतु कभी नहीं मरेगा। ब्रह्मांड की किसी न किसी समय धारा में तुतेंतु हमेशा जीवित रहेगा। ब्रह्मांड की यह अलग अलग समय धाराएं अलग अलग आयामों में जाती है। आयाम जहां आज भी ऐसी प्रजातियां बसती है जो पृथ्वी से लुप्त हो चुकी हैं। क्रियाओं ऐसी सभ्यताएं बसती है जिनका समय पृथ्वी से गुजर चुका है। परंतु यह समय धाराएं और आयाम मेरे गंतव्य नहीं है। मेरी दिलचस्पी समय धारा के उन आयामों में है जो कि पूर्णतः निर्जन है, किंतु निर्जन होते हुए भी जहां किसी प्रकार की तीव्र ऊर्जा हो। मिल गया, मुझे ऐसी समय धारा का आयाम मिल गया जो निर्जन तो है पर जहां अत्यंत तीव्र ऊर्जा की अनुभूति हो रही है मुझे। शायद यह वही आयाम है जिसकी मुझे तलाश है। यह वाह, किस्मत अच्छी है तेरी तुतेंतु। सिर्फ एक लाख नवासी हजार छः सौ नौ समय धाराएं और छः लाख पिचहत्तर हजार तीन सौ दस आयाम तलाशने पर ही अपने गंतव्य तक पहुंच गया तू। एक मिनट, कुछ गड़बड़ है। यहाँ तो अलग अलग प्रकार की कई ऊर्जाओं का आभास हो रहा है। यह आयाम निर्जन नहीं है। शक। कौन है यहाँ? सामने आओ। एक पल को लगा जैसे मेरे पीछे कोई विशाल जुगनू है। जुगनू का काम सिर्फ रोशनी देना होता है, पर फायरफ्लाई सिर्फ रोशनी नहीं देती, झुलसाई देती है। भड़ाक। तुम हो कौन हो तुम? यहाँ कैसे आए? मेरे शरीर में प्रवाहित होती बिजली तुझे पल भर में ही जलाकर खाक कर सकती है। सवालों का सही सही जवाब दो, वरना। अचानक तुम्हारे तुम्हारे अचानक किए हुए वार ने मुझे चौंका भले ही दिया, पर तुम्हारे किसी भी वार का मुझ पर कोई असर नहीं होगा, क्योंकि तुतेन तू को दर्द का एहसास नहीं होता। लेकिन मेरे वारों का असर तुम पर बखूबी होगा। बच्ची पर हाथ उठाकर तुमने साबित कर दिया कि तुम्हारे ऊपर किसी भी तरह का रहम दिखाने की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। कोबी सर, City of Hamunapatra, Indian province, now. समय की रेत में दफन देवता थोथ के नागपुत्रों, पिरामिडों की रानी आंखें सामन तुम्हारा आह्वान करती है। यदि तुमने मेरी गुहार ना सुनी तो मैं इस अग्नि में कूदकर अपना सर्वस्व खाक कर दूंगी। ओहो, हवन कुंड की आग मुझे जला नहीं रही है, यानी यानी हमने तुम्हारी गुहार सुन ली पिरामिडों की रानी। क्या चाहती हो तुम हमसे? जादू के शहंशाह तंत्र तक्षक तूतनखामन का जीवन। जीवन और मृत्यु देना हमारे वश में नहीं है, यह बात तुम अच्छी तरह जानती हो, परंतु समय द्वार खोलना तो आपके वश में है। Nagraj इच्छाधारी नागों का तक्षक है। उसने इस पिरामिड में मौजूद समय द्वार को हमेशा के लिए बंद करने का आदेश दिया था। अब वह समय द्वार कभी नहीं खोला जा सकता। मुझे आपके कथन पर विश्वास नहीं। क्या यही बात आप मेरी आंखों में आंखें डालकर कह सकते हैं? हम पर अविश्वास जताकर तुम हमारा अनादर कर रही हो आंखें सामन। हम मिथ्या नहीं कह रहे, इसलिए हम तुमसे आंखें मिलाकर यह बात कह सकते हैं कि हम समय द्वार नहीं। उहुं। हा हा हा, मूर्ख नागपुत्रों, तुम यह भूल गए कि आंखें सामन की सबसे बड़ी शक्ति उसकी जादुई आंखें हैं, जो देवताओं को भी सम्मोहित कर सकती है। अब तुम मेरे आदेश के गुलाम हो। अब तुम्हारी मदद से मैं न सिर्फ तूतनखामन को जीवन दूंगी, बल्कि इच्छाधारी नागों पर भी अपना वर्चस्व स्थापित करूंगी। सम प्लेस अननोन नाउ. कौन था वह साधु जिसने Nagraj का रास्ता रोका? Nagraj की सवारी सरपट को सिर्फ हाथ के इशारे से गिरा दिया। ऐसी विलक्षण शक्ति किसके पास हो सकती है? बताइए प्रोफेसर, हम भी जानने को उत्सुक हैं। यह इस कथानक का अंतिम और सबसे कठिन पड़ाव है महामहिम पापाध्यक्ष। मैं निश्चय नहीं कर पा रहा इसे किस तरह बयान करूं। आपने अब तक हमें जो भी सुनाया वह एक कथा नहीं, एक पिता के जज्बात थे। वह जज्बात जिन्होंने आपको अब तक संसार का सबसे क्रूरतम खलनायक नहीं बनने दिया है प्रोफेसर। भावनाएं अगर लंबे समय तक दिल के भीतर दबी रह जाए तो धीरे धीरे रोग का रूप धारण कर लेती है। यह रोग शरीर को नहीं, आत्मा को रुग्ण बनाता है। भावनाओं के मवाद को बह कर निकल जाना ही अच्छा है। आप सही कह रहे हैं महामहिम पापाध्यक्ष। इतने वर्षों तक मैंने इन भावनाओं के लावे को अपने दिल के ज्वालामुखी में पाला है। आज ये लावा आक्रोश का सैलाब बनकर निकलेगा, जो Nagraj के वजूद को खाक कर देगा। नरकनाशक के साथ साथ मैं खुद भी हतप्रभ था।
कि आखिर ऐसा कौन तुर्रम खान पैदा हो गया जो मेरे अविजयी बेटे को हाथ के एक इशारे पर अर्श से फर्श पर ले आया। कौन हो तुम? शक्ल और लिबास से तो कोई संन्यासी लगते हो। मेरा रास्ता क्यों रोका तुमने? तुमने सही कहा वत्स, मैं संन्यासी ही हूँ। तुम्हारा रास्ता इसलिए रोका मैंने क्योंकि तुमने चलने के लिए गलत रास्ता चुन लिया है। राह भटके हुए को सही राह दिखाना ही मेरा काम है। मेरे लिए जीवन में सिर्फ एक ही मार्ग सही है जिस पर मेरे पिता मुझे चलने को कहे। इसके अलावा बाकी हर मार्ग और उसे दिखाने वाला हर इंसान मेरा दुश्मन है। क्योंकि मेरे पिता ने मुझे इतने संस्कार दिए हैं, इसलिए पहली और आखिरी बार अनुरोध कर रहा हूँ कि मेरी राह से हट जाइए, अन्यथा मुझे एक वृद्ध संन्यासी पर वार करने की धृष्टता करने पर विवश होना पड़ेगा। चिंतित ना हो वत्स, मेरा यह पालतू नेवला तुम्हें इस धृष्टता से बचा लेगा। यह तुम्हें वह अवसर ही नहीं देगा कि तुम मुझ पर प्रहार कर सको। शिकांगी। उस बूढ़े संन्यासी की आवाज़ पर हवा में झपटा नेवला इंसानी रूप धारण करता चला गया। नेवले से नेवला मानव बनने का जादुई करतब किसी आम इंसान को डरा सकता है, मुझे नहीं। अभी इसके जैसे इच्छाधारी नेवलों की पूरी फौज से अकेला निपट कर आ रहा हूँ मैं। यह इकलौता भला मेरा क्या बिगाड़ लेगा? जिस इच्छाधारी कबीले की तुम बात कर रहे हो शिकांगी, उसका मुखिया है। वे सभी साधारण इच्छाधारी नेवले थे, पर शिकांगी नेवले अद्भुत जादुई शक्तियों के स्वामी होते हैं। तुम्हें रोकने के लिए शिकांगी को शारीरिक बल की आवश्यकता नहीं है। ओहो, तुम्हारा पालतू मेरे चारों ओर एक जादुई घेरा बना रहा है जिससे मैं बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ। पर चिंता की कोई बात नहीं है, जैसा मर्ज उसका वैसा ही तोड़ है नरकनाशक के पास। तक्षिका। नाहक ही अपने बेटे की शक्तियों पर शुबह कर बैठा था मैं, लेकिन नरकनाशक की शक्तियों का तोड़ तुम्हारे या तुम्हारे इस पालतू के पास नहीं होगा। अग्निका, शीतिका। अगर Nagraj के पास सिर्फ साधारण नाग शक्तियाँ होती तो शायद वह तपस्वी और उसका नेवला उससे पार पा लेते। जरा इसे बता दो कि नाग और नेवले के युद्ध में कौन किस पर भारी पड़ता है। शक शक शक। लेकिन उसकी विलक्षण नाग शक्तियों के सामने भला एक अदना सा तपस्वी कहाँ टिकने वाला था। तुम्हारा पालतू शीतिका के शीत बंधन में कैद है और तुम तक्षिका के तंत्र बंधन में। उम्मीद है कि मेरा रास्ता रोकने की भूल तुम दोबारा नहीं करोगे, क्योंकि अगली बार नरकनाशक इतनी दया नहीं दिखाने वाला। जैसा कि मैं आप सबको पहले भी बता चुका हूँ कि नरकनाशक के कुछ सूक्ष्म सर्पों में मैंने नैनो डिवाइस इम्प्लांट किए थे, जिनके जरिए मैं उसके पल प्रतिपल के कार्यकलाप पर नज़र रखता था। इसे आप मेरा दुर्भाग्य कहे या नियति का खेल कि उस समय हालात कुछ ऐसे बने कि मैं नरकनाशक पर नज़र ना रख सका। शंकर शहंशाह 24 घंटे के भीतर अपनी नाग शक्तियाँ मुझे सौंपने मेरे अड्डे पर आ चुका था।
अंततः एक पिता एक खलनायक पर भारी पड़ा। मैं तुम्हारी भावनाओं की कदर करता हूँ शंकर शहंशाह। तुम्हारा शंकर शहंशाह के रूप में यहाँ आना सिद्ध करता है कि तुमने अपनी पराजय स्वीकार कर ली है। मेरी बेटी मेरी जान है नागमणि। मैं सभी नागशक्तियाँ तुम्हें सौंपता हूँ। नियति को छोड़ दो। मैं अपनी जबान का पक्का था। आखिर चोरों के भी ईमान होते हैं। तुम्हारी बेटी बिल्कुल सही सलामत है। इच्छाधारी नागों का राजकुमार अब मेरी मुट्ठी में है। मेरा बेटा संसार के सभी नागों का राजा बन चुका है। इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। अपना वादा याद रखना शंकर शहंशाह। नियति को लेकर दुनिया के किसी ऐसे कोने में चले जाओ जहां मेरा बेटा ता उम्र तुम्हें ढूंढ ना सके। पापा, नियति मेरी बच्ची। अलविदा नागमणि, यह यकीनन हमारा आखिरी मुलाकात है। अपनी हासिल की हुई नई उपलब्धि का हुनर देखने को बेताब था मैं। मानव रूप में आओ इच्छाधारी राजकुमार विषप्रिय, यह तुम्हारे नए मालिक का आदेश है। मानव रूप में तो मैं अवश्य आऊँगा, पर तेरा आदेश मानने के लिए नहीं, अपने स्वामी शंकर शहंशाह का आदेश पूरा करने के लिए, जो कि है मेरे हाथों तेरी मौत। ठहरो, मैं तुम्हें रुकने का आदेश देता हूँ। मेरी उपलब्धि ही मेरी शिकस्त बनने जा रही थी। विश्वासघात हुआ था मेरे साथ। इस हलाशूल के मेरे पास होते हुए तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तुझे वाकई लगता है कि शंकर शहंशाह ने तुझे असली नागशक्तियाँ सौंपी है? यह विश्वासघात बहुत भारी पड़ेगा तेरे मालिक को। जहरा, विषकाट, नाघर, बंधक बना लो इसे। तेरे दोयम दर्जे के विष पुरुष मुझे क्या बंधक बनाएंगे? ये तो खुद जिंदगी की कैद से आज़ाद होने वाले हैं। मेरे और मौत के बीच का फासला तेजी से घट रहा था। आधे पल में मौत मेरा मुकद्दर बनने वाली थी। अब तेरी बारी है नागमणि। अपनी सांसों के लिए तू खुद नरकनाशक की आज्ञा का मोहताज है, पर मेरा मुकद्दर मेरे बेटे के कर्तव्य से जुड़ा था। किसी और की ज़िंदगी का हिसाब कैसे लगाएगा तू? शाबाश मेरे बेटे, शाबाश, बिल्कुल सही समय पर आया है तू। भड़ाक आ गया था वह मौत को बताने कि उसके रहते उसके पिता को वह हाथ भी नहीं लगा सकती। पिछली बार तेरी शक्ति आंकने का मौका नहीं मिला था मुझे। इस बार मुकाबला बराबरी का होगा। नागवीरों, मैं नागमणि द्वीप का राजकुमार विषप्रिय तुम्हारा आह्वान करता हूँ। पूरी तैयारी की थी शंकर शहंशाह ने। Nagraj के शरीर में उस वक्त जितने नाग सैनिक होंगे, विषप्रिय के आह्वान पर उसके चार गुना नाग उस जंगल उस जगह पर भरते चले गए। शत्रु ऊपर टूट पड़ो नागवीरों। फू, और उनमें से कोई भी नाग Nagraj के आदेशों का गुलाम नहीं था। बाहर आओ मेरे नाग सैनिकों, मुकाबला करो शत्रु का।
वह एक ऐसा घमासान था जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते साथियों। चारों ओर भीषण नाग संग्राम छिड़ा हुआ था, पर एक घमासान मेरे दिमाग में भी चल रहा था। शंकर शहंशाह ने मुझसे जो विश्वासघात किया था उसका प्रत्युत्तर देना था मुझे। त्रिसर्पी, तुम युद्ध की कमान संभालो। अब समय आ गया है कि पिता और पुत्र आमने सामने एक दूसरे से बात करें। राज का क्या हुआ? जानते हो मित्रों, जिस दिन से Nagraj को अपना बेटा माना था मैंने, उस दिन से हर घड़ी हर पल मेरे अंतर्मन में एक खौफ था। खौफ था कि एक दिन मेरा बेटा मेरे सामने खड़ा होगा, उसके होठ कांप रहे होंगे, पर आंखों में सवालों का तूफान घुमड़ रहा होगा। उस दिन मेरा सब कुछ खत्म हो जाएगा। क्यों पापा, आखिर क्यों किया आपने ऐसा? तो तुम सच जान गए। सांस ऊपर की ऊपर और नीचे की नीचे रह गई थी मेरी। दिल की धड़कन धार धार कर कानों में बज रही थी। बहुत ही मुश्किल से वज्र जैसे भारी वह शब्द निकले मेरे मुंह से। कैसे जाना तुमने? मेरे एक एक पल पर निगाह रखते थे ना आप, पर आप पर आज चूक गए आप। मुझे वह लड़ाई जीता हुआ जानकर आप निश्चिंत हो गए जो मैं शुरू करते ही हार गया था। तुम तुम तक्षिका के तंत्र बंधन से कैसे छूटे और और तुम्हारा नेवला भी आज़ाद हो गया। हमें तो तुमने कभी बंधक बनाया ही नहीं था वत्स। सत्य को कभी कोई बंदी बना सका है भला? सत्य तो सूर्य के प्रकाश की भांति होता है वत्स। इसे मुट्ठी में पकड़ने की चेष्टा करना व्यर्थ है। सूर्य के समान ही सत्य का कार्य भी अंधकार को मिटाना और संसार को प्रकाशमान करना है। किस सत्य की बात कर रहे हो तुम? कौन हो तुम? मैं तो बस एक मामूली सन्यासी हूँ। लोग मुझे बाबा गोरखनाथ कहते हैं। परंतु फिलहाल तुम्हारे प्रश्नों का विषय मैं नहीं, तुम्हारा अस्तित्व होना चाहिए वत्स। प्रश्न यह है कि क्या तुम जानते हो कि तुम कौन हो? मेरा नाम है नरकनाशक और मैं मैं कौन हूँ मैं? मैं चाहकर भी खुद को याद नहीं कर पा रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे मेरा अस्तित्व, मेरा वजूद मेरे ही दिमाग की कारागृह में बंदी हो गया हो। अपराध और पाप रूपी नरक का इस दुनिया से नाश करने आया है नरकनाशक। याद थी तो सिर्फ एक ही बात जो जनून रूपी जहर बनकर मेरे दिल और दिमाग पर छाई हुई थी। मैं मैं अपने पापा का बेटा हूँ और मेरे पापा मेरे भगवान हैं। मेरा बेटा अपने पिता का अधूरा सपना पूरा करेगा तू। वही समूचा जहर उगल दिया मैंने उस सन्यासी पर। और जो भी मुझे मेरे भगवान का आदेश मानने से रोकेगा, नरकनाशक उसकी हर सांस में नरक का विष घोल देगा। फुर्र।
पर कई बार संसार का सबसे तीव्र जहर भी आपकी जीत सुनिश्चित नहीं कर पाता। तुम्हारा विष सिकांगी को पसंद आया। सिकांगी कहता है, इसमें देवत्व है और अमृत भी हार का कारण बनता है। सिकांगी तो तुम्हारी शक्ति झेल गया, पर क्या तुम अपनी ही विष शक्ति झेल सकते हो? तुम्हारा विष, जिसे सिकांगी ने अमृत बना दिया है। सिकांगी के जादू ने मेरे विष को अमृत में बदल दिया था। उस फुकार को वाकई झेल नहीं पाया मैं। इस बालक को आश्रम में ले चलो, वत्स सिकांगी। बाबा गोरखनाथ के आश्रम में घंटों बेहोश रहा मैं और ऐसे दुस्वप्न देखे जैसे वह मेरे जीवन का हिस्सा हो। किसी अनजान, सुनसान, अति भयावह द्वीप के सपने जहाँ एक नाग मंदिर है, एक घायल पुजारी, उसकी गोद में एक हरा मृत बालक, प्राचीन समय का एक भव्य राजमहल, जहाँ एक राजा शायद अपने पुत्र की रक्षा के लिए लड़ रहा है और रानी पुत्र को सीने से लगाए उसकी हर खतरे से रक्षा करने की कोशिश कर रही है। यह वही हरा मृत बालक है। जब नींद से जागा तब क्या जानता था कि आज तक जो जिंदगी मैंने जी है वह सिर्फ एक बुरा सपना बनकर रह जाने वाली थी। हुम्फ, कौन सी जगह है यह? मैं यहाँ कैसे आया? मैं तो पापा के साथ उनकी लैब में था। मुझे नियति के पास जाना था। नियति, उस नाम ने ही दिमाग के उन तारों को झकझोर कर रख दिया जो सच से मुंह मोड़कर झूठ का दामन थामना चाहते थे। नियति, सब कुछ याद आता चला गया मुझे। हर एक बात, हर एक झूठ, हर फरेब शीशे की तरह साफ होता चला गया। मैंने नियति से वादा किया था कि मैं उससे मिलने आऊँगा। मुझे नियति के पास जाना है पापा। ऑफ कोर्स बेटा, पर मेरे पास भी नियति के लिए एक खास सरप्राइज गिफ्ट है जो तुम्हें नियति को देना होगा। यह एक छोटा सा एम्पलीफायर चिप है बेटा, जो तुम्हारी नाग इंद्रियों की शक्तियाँ कई गुना तक एम्पलीफाई कर देगा। कोई दुश्मन तुम्हें नुकसान पहुंचाने की सोचेगा भी तो यह एम्पलीफायर तुम्हें सावधान कर देगा। आपके होते भला किसी की क्या मजाल है पापा कि वह आपके बेटे को नुकसान पहुंचा सके। वह चिप मेरी शक्तियों को बढ़ाने के लिए नहीं, मेरी शक्तियों को अपने काबू में रखने के लिए लगाया गया था। कोई भी मुझसे मेरे बेटे को नहीं छीन सकता। अब से सिर्फ और सिर्फ मैं तुम्हारा भगवान होऊंगा मेरे बच्चे। तुम्हें कुछ याद रहेगा तो मेरा आदेश और तुम्हारा जीवन होगा उस आदेश का पालन करना। पापा ऐसे कैसे कर सकते हैं? नहीं, यह सच, सच नहीं हो सकता। यही सत्य है पुत्र। प्राचीन शल्य चिकित्सा पद्धति पद्धति द्वारा मैंने तुम्हारे मस्तिष्क में रोपित यह यंत्र निकाला है। इसी यंत्र के माध्यम से वह व्यक्ति तुम्हें अपना गुलाम बना रहा था जिसे तुम अपना पिता समझ रहे हो। प्रत्येक मनुष्य की आत्मा उसके संपूर्ण वजूद का संरक्षित चलचित्र संजोए हुए होती है।
तुम्हारे अस्तित्व से जुड़ी वह बातें मैंने तुम्हारी अंतरात्मा से जानी है, जो तुम भी नहीं जानते। अपने अस्तित्व के सच ने से अनभिज्ञ हो तुम वत्स। जिंदगी में पहली बार सच से घृणा हो रही थी मुझे। पहली बार झूठ को ही सच मान लेना चाहता था मैं, पर कहाँ जानता जानता था कि इस सच की जड़ें मेरे वजूद की नींव को खोखला करने वाली थी। जब उस सन्यासी ने अपना हाथ मेरे सर पर रखा तो ऐसा लगा जैसे मेरी अंतरात्मा इस शरीर की कैद से आज़ाद हो गई हो। मेरे अस्तित्व के झूठे आवरण की परतें, जिन्हें मैं अपने जीवन की धरोहर समझकर जी रहा था, एक एक करके उतरती जा रही थी। हाँ, मुझे नफरत हो रही थी उस सच से जो आग बनकर मेरे संसार को, मेरे वजूद को खाक कर रहा था। चलिए दोस्तों, इस comics में इतना ही। मिलते हैं इसी comics के अगले भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद।
प्रॉब्लम हो रही।